हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। देखिए, सबसे पहले आपको बता देता हूं, आज आपका 14 अगस्त को SSC CGL का कोई भी एग्जाम नहीं था। ये वीडियो मैं उन कैंडिडेट्स के लिए लेकर आया हूं जिनका भी आगे सीजीएल का पेपर बाकी है। तो आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा देखना, बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत करना, क्योंकि बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन आने वाले दिनों में आपसे पूछे जाएंगे। तो चलिए वीडियो को फटाफट से स्टार्ट करते हैं। साथ में वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा और सीजीएल की सभी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना।
है फर्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से प्राचीनतम राजवंश कौन सा है? Which of the following is the oldest dynasty? सबसे प्राचीनतम जो राजवंश है ये है दोस्तों मौर्य राजवंश। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्रा चलाने वाले शासक कौन थे? Who was the first ruler of gold currency in India? यहाँ पे सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्रा चलाने वाले शासक पूछा है तो भारतीय यूनानी करेक्ट आंसर होगा, Indian Greek. Option B is the right answer. अगर आपसे ऐसे पूछता कि सर्वाधिक स्वर्ण मुद्राएं किस काल में हुई, तब आप आंसर करते गुप्त। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, भारत सरकार द्वारा प्रयोग में आने वाला शक संवत किसने प्रारंभ किया था? देखिए दोस्तों, who start the Shaka era used by the government of India? तो ये दोस्तों प्रारंभ किया था कनिष्क ने। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाणभट्ट निम्नलिखित में से किस सम्राट के राज दरबारी कवि थे? देखिए दोस्तों, बाणभट्ट की बात करते हैं तो ये दोस्तों हर्षवर्धन सम्राट के राज दरबारी कवि थे। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। स्पीड टेस्ट है इसलिए फटाफट से क्वेश्चन करने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पल्लवों की राजधानी का नाम क्या था? What was the name of the capital of the Pallavas? पल्लवों की राजधानी का नाम था कांची। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, पूर्ण स्वराज प्राप्त करने का प्रस्ताव कांग्रेस के किस अधिवेशन में हुआ था? देखिए दोस्तों, in which session of the Congress was the proposal for attaining Purna Swaraj? Purna Swaraj प्राप्त करने का प्रस्ताव जो है ना कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में हुआ था और इस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी जवाहरलाल नेहरू ने। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय गीत किस उपन्यास से लिया गया है? देखिए दोस्तों, the national song is taken from which novel? तो ये लिया गया है आनंद मठ से। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजों ने भारत में अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम कब बनाया था? अंग्रेजों ने भारत में अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया था 1835 में। इस समय गवर्नर थे दोस्तों Macaulay, Lord Macaulay. Option C correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से वह दिल्ली का सुल्तान कौन था जिसकी मृत्यु पोलो खेलते हुए हो गई थी? देखिए दोस्तों, who among the following was the Sultan of Delhi who died playing polo? तो पोलो खेलते हुए मृत्यु हुई थी कुतुबुद्दीन ऐबक की। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तैमूर लंग ने किस वर्ष में भारत पर आक्रमण किया था? In which year did Timur Lang invade India? Timur Lang ने भारत पर आक्रमण किया था तेरह सौ अंठानवे में। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस पर अकबर की विजय होने की स्मृति में बुलंद दरवाजे का निर्माण किया गया था? देखिए दोस्तों, अकबर की विजय होने की स्मृति में जो है ना गुजरात में जो है ना विजय होने की स्मृति में अकबर ने बुलंद दरवाजे का निर्माण करवाया था। ऑप्शन यहाँ पे आपका डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, बुद्ध का अर्थ क्या है? बुद्ध का अर्थ होता है ज्ञान की प्राप्ति करना। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक ने तृतीय बौद्ध परिषद कहाँ बुलाई थी? देखिए दोस्तों, अशोक के द्वारा जो तृतीय बौद्ध परिषद है ये पाटलिपुत्र में बुलाई गई थी। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसका नाम देव नाम प्रियदर्शी भी था? देखिए दोस्तों, देव नाम प्रियदर्शी जो है ना ये अशोक का नाम था। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला ज्ञात गुप्त शासक कौन था? Who was the first known Gupta ruler? देखिए ज्ञात गुप्त शासक था पहला श्रीगुप्त। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख किसने बनवाया था? देखिए इलाहाबाद जो स्तंभ शिलालेख है ये हरिसेन ने बनवाया था। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर किया कीजिए, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बृहदेश्वर मंदिर तंजावुर किस राज्य में है? बृहदेश्वर मंदिर तंजावुर की बात करते हैं तो ये आपका तमिलनाडु में स्थित है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में नालंदा विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थित है? Nalanda university in India is located in which state? तो ये आपका लोकेट करता है बिहार में। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे भारत का तोता कहा जाता है? तोता ए हिंद, ऐसे भी आ सकता है question. Which of the following is called parrot of India? Parrot of India Amir Khusro ji को बोला जाता है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत की राजकीय भाषा क्या थी? देखिए what was the official language of the Delhi Sultanate? Delhi Sultanate की जो राजकीय भाषा थी वो फारसी थी। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगाने वाला दिल्ली का सुल्तान कौन था? Who was the Delhi Sultan to impose jizya tax on Brahmin also? देखिए ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगाने वाला दिल्ली का सुल्तान था दोस्तों फिरोज शाह तुगलक। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुमायूं नामा की रचना किसने की? Who wrote Humayun Nama? Humayun Nama को लिखा दोस्तों गुलबदन बेगम ने। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम मुगल बादशाह कौन था? देखिए 1526 में इब्राहिम लोदी को हराकर पानीपत के प्रथम युद्ध में मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी बाबर ने। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाभारत का फारसी में अनुवाद किसने किया था? देखिए महाभारत का फारसी में अनुवाद किया था बदायूनी ने। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यात्री इब्न बतूता कहाँ से आया था? यात्री इब्न बतूता जो है ना, where did the traveller Ibn Battuta come from? तो ये आया था मोरक्को से। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्तौड़ का विजय स्तंभ किसने बनवाया था? Who build the victory pillar of Chittor? Chittor का विजय स्तंभ बनवाया था राणा कुंभा ने। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजों ने भारत में अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की थी? अंग्रेजों ने भारत में अपनी पहली फैक्ट्री सूरत, गुजरात के सूरत में स्थापित की थी। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस गवर्नर जनरल का नाम राज्य हड़प नीति के साथ जुड़ा हुआ है? देखिए गवर्नर जनरल जो लॉर्ड डलहौजी है, लॉर्ड डलहौजी का नाम राज्य हड़प नीति के साथ जुड़ा हुआ है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बक्सर की लड़ाई किस वर्ष में लड़ी गई थी? बक्सर की जो लड़ाई हुई थी ना, ये सत्रह में हुई थी। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सिविल सेवा किस गवर्नर जनरल के शासनकाल के दौरान आरंभ की गई? देखिए दोस्तों, जो भारतीय सिविल सेवा है ना, ये लॉर्ड गवर्नर जनरल कॉर्नवालिस के शासनकाल के दौरान आरंभ की गई थी। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेदों की ओर लोटों का आह्वान जो है ये किसने किया? तो ये किया स्वामी दयानंद ने। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह प्रथम भारतीय व्यक्ति कौन थे जो ब्रिटिश संसद के लिए चुने गए थे? तो ये थे दोस्तों दादा भाई नौरोजी। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस की जो पहली महिला अध्यक्ष थी वो कौन थी? Who was the first woman president of Congress? तो ये थी Shrimati Annie Besant. Option A इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ पर हुआ था? देखिए दोस्तों, ये जो हत्याकांड है ये अमृतसर में हुआ था, पंजाब के अमृतसर में। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजी द्वारा बंगाल का विभाजन कब रद्द किया गया? बंगाल विभाजन हुआ था 1905 में लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में, और इसका जो बंगाल का विभाजन को रद्द कर दिया गया था 1911 में। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा अंग्रेजों के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसकी स्थापना राजा राम मोहन राय ने की है? राजा राम मोहन राय के द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइमन कमीशन किस वर्ष भारत आया था? देखिए साइमन कमीशन की जो स्थापना हुई थी ना, वो तो हुई थी 1927 में, और ये भारत आया था 1928 में। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजाब केसरी का खिताब किसको दिया गया है? Who was the who was the given the title of Punjab Kesari? Punjab Kesari का खिताब लाला लाजपत राय जी को दिया गया है। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नमक सत्याग्रह किस वर्ष में हुआ था? नमक सत्याग्रह हुआ था वर्ष 1930 में। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैबिनेट मिशन भारत में किस वर्ष आया था? In which year did the cabinet mission come to India? तो ये आया था 1946 वर्ष 1946 में। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक किसे का माना जाता है? आधुनिक भारत, भारत में स्थानीय स्वशासन का जो जनक है ये लॉर्ड रिपन को माना जाता है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया? देखिए तीनों गोलमेज सम्मेलन हुए थे 1930, 31 और 32 में, और ये तीनों ही लंदन में हुए थे, और इन तीनों ही सम्मेलन में भाग लेने वाले पहले व्यक्ति थे B R Ambedkar. Option A right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन यंग इंडिया और हरिजन के संपादक है? Who was the editor of Young India and Harijan? Young India और हरिजन के एडिटर हैं महात्मा गांधी जी। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी को अधनंगा फकीर किसने कहा था? Who called Gandhi ji अधनंगा फकीर? अधनंगा फकीर गांधी जी को कहा था विंस्टन चर्चिल ने। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोतीलाल नेहरू और सी आर दास किस पार्टी के संस्थापक थे? Motilal Nehru and C R Das were the founders of which party? तो ये थे स्वराज पार्टी के founder. Option C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के दौरे पर आने वाला पहला अमेरिकी राष्ट्रपति कौन था? Who was the first US president to visit India? Bharat के दौरे पर आने वाले पहले अमेरिकी राष्ट्रपति थे D D Eisenhower. Option A यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फासिज्म का प्रमुख पक्षधर कौन था? फासिज्म का प्रमुख जो पक्षधर था वो था मुसोलिनी। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता, समानता एवं भाईचारा का नारा निम्नलिखित में से किस, किसके साथ संबंधित है? With which of the following is the slogan of freedom, equality and brotherhood? तो ये संबंधित है फ्रांस की क्रांति से। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अफीम युद्ध किनके बीच लड़ा गया था? देखिए जो अफीम का युद्ध हुआ था ना, ये ब्रिटेन और चाइना के बीच में हुआ था। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 323 ईसा पूर्व में सिकंदर महान की मृत्यु हुई थी, तो ये हुई थी दोस्तों देखिए बेबीलोन में। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। और आज का होमवर्क क्वेश्चन है इक्यावन नंबर क्वेश्चन, ये आपका है आज का होमवर्क क्वेश्चन, इसका आंसर आपको कमेंट करना है। दुनिया में पहली बार परमाणु बम कहाँ पर फेंका गया था? ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, जो भी राइट आंसर है वो आपको कमेंट में बताना है। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।